नमस्ते फ्रेंड्स, आप सबको Indian Vlogger Swarna चैनल में बहुत सारा स्वागत है। तो फ्रेंड्स, ये मेरे Vlog चैनल है, इसमें मैं आप लोगों के साथ मेरी लाइफ अपडेट शेयर करती हूँ। तो बहुत दिनों तक मैंने इसमें वीडियो अपलोड नहीं किया था, लगभग दो महीने हो गया। कम्युनिटी गाइडलाइन से मेरे चैनल डिलीट हो गया था। तो अभी दो महीने के बाद ये मेरा सेकेंड वीडियो है, मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। तो आशा करती हूँ कि आप लोग मुझे बहुत सारा प्यार देंगे और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। तो ये शाम का टाइम है, ये पाँच नवंबर और शुक्रवार शाम का वीडियो है। शाम को अभी ना सर्दी मौसम चल रहा है, इसके चलते हुए दिन छोटा होते जा रहा है। शाम का फाइव थर्टी तक इधर अंधेरा हो जाता है। तो मैं उड़ीसा की रहने वाली हूँ, तो उड़ीसा में अंधेरा हो जाता है फाइव थर्टी तक। बच्चों ने दोपहर को रेस्ट कर रहे थे तो बेड पूरा ख़राब हो गया था, तो बेड को मैंने ठीक कर लिया, बेडरूम को झाड़ू फाड़ू करके क्लियर कर लिया है। अभी ये मेरा ड्राइंग रूम है, इसको भी मैं थोड़ा ठीक कर रही हूँ। शाम को बच्चे सब खेल रहे थे तो पूरा रूम गंदा पड़ा हुआ है, तो फर्स्ट रूम को मैं मैं थोड़ा सा ठीक कर लूँगी। तो कपड़े लेके आई हूँ छत के ऊपर से, वो रखी हूँ। तो इसको फोल्ड करूँगी और घर को झाड़ू करके ये सब काम मेरा होता है शाम को। और दोनों बच्चे हैं तो दोनों को पढ़ाई कराना पड़ता है। बड़ा वाला बैठ के पढ़ाई कर रहा है और छोटा वाला लड़का है ना, आज दोपहर को सोया नहीं था तो उसको नींद आ रही थी बोल रहा था। तो खाना बनाने के बाद मैं उसको खाना खिला दूँगी, वो जाके रेस्ट करेगा। तो इधर देखिए मेरा जो ड्राइंग रूम है वो भी क्लीन हो गया है। तो अभी किचन का बारी है, तो किचन को क्लीन करके मैं खाना बनाने जाऊंगी। शाम को बच्चों ने मुरमुरे और नमकीन खाए थे, तो ये थोड़े कपड़े पड़े थे, इसको भी फोल्ड करके मैं उसके जगह में रख देती हूँ ताकि रूम क्लीन हो जाए और कपड़े उसके जगह में रह जाए। तो मैं अभी सब्ज़ी बनाने के लिए ले रही हूँ। सब्ज़ी निकाल के आलू, कैप्सिकम और बीन्स का एक सूखी सब्ज़ी बनाऊंगी। तो सारे सब्जियों को मैं इधर काट लेती हूँ। बीन्स को एक साथ करके उसको अच्छे से छांट के उसका जो भाग है ना वो निकालना पड़ता है, उसको निकाल के मैं अच्छे से इधर काट रही हूँ। और बड़ा वाला लड़का पढ़ाई कर रहा है, छोटा वाला को ज़्यादा नींद आया तो वो सो रहा है। तो मैं अभी सब्ज़ी काट रही हूँ, जब सब्ज़ी बन जाएगा उसको उठा के खिलाऊंगी। तो ऐसे ही काम चलता है शाम को। मेरी हस्बैंड ड्यूटी गए हैं, रात को दस बजे तक वो ड्यूटी से वापस आएंगे। तो इधर मैं सब्ज़ी बना रही हूँ, तो सूखा सब्ज़ी बनाऊंगी, कैप्सिकम आलू का।
इधर मैं आलू कट कर रही हूँ। आलू से मैंने छिलका नहीं निकाली हूँ, छिलके के साथ बना रही हूँ। थोड़ा फाइबर जाएगा तो अच्छा होगा तबीयत के लिए। तो इधर मैंने आलू को काट लिया है, प्याज टमाटर को छोटे छोटे करके काट के रख लूँगी। इसके बाद सब्ज़ी बनाऊँगी, सब्ज़ी बैठा के फिर आटा लगा दूँगी। ऐसे काम शाम को चलता रहता है मेरी। तो इधर देखिए सब्ज़ी को मैंने पहले धुलाई किया था जब साबुत थे, फिर से इसको एक बार मैंने अच्छे से धुलाई कर लिया है और सारे जो कचरे निकले थे उसको मैंने डस्टबिन में डाल दी हूँ। तो अभी पहले सब्ज़ी बैठा देती हूँ, इसके बाद में मैं आटा लगा दूँगी। तो ऐसे ही नॉर्मल जैसे तेल, सरसों और थोड़ी सी सूखी पाउडर मसाले डाल के सब्ज़ी बनाऊँगी। अदरक लहसुन पेस्ट भी थोड़ा उसमें ऐड कर दूँगी। तो ये हमारा सूखी सब्ज़ी हो जाएगा मिक्स वेज वाली। तो इधर देखिए सारे सब्ज़ी को मैंने ऐड कर दिया है और जो पाउडर मसाले डेली यूज वाले उसको भी ऐड कर दिया है। थोड़ी सी नमक ऐड करके अभी इसको मैं ढक दूँगी, सब्ज़ी पकते रहेगा। और दूसरे में मैं आटा लगा के रोटी बनाऊँगी। तो आटा मेरा ख़त्म हो गया था तो उसमें थोड़ा सा था उसको मैंने निकाल लिया है वो पानी में। ये जो कंटेनर में रखती हूँ उसमें ना फाइव के जी का आटा आ जाता है, पर ना ये भरने के बाद और थोड़ा सा बच जाता है, तो वो थोड़ा सा था पानी में उसको निकाल दी हूँ मैं। और वो अभी टाइम नहीं हुआ है, टाइम नाइन थर्टी बज रहे हैं। हस्बैंड दस बजे तक घर वापस आएंगे। बड़ा वाला लड़का पढ़ाई कर रहा है, छोटा वाला लड़का तो सो गया है। जल्दी जल्दी खाना बनाने के बाद उसको मैं खिलाऊंगी और थोड़े टाइम बच्चों के पास शाम को बैठ जाती हूँ पढ़ाने के लिए, तो लेट भी हो जाता है कभी-कभी। तो इधर देखिए मेरा सब्ज़ी बन रहा है, उसको सीम करके मैंने रख दिया, सब्ज़ी अच्छे से पक जाएगा इसलिए। और एक तरफ मैं बना रही हूँ रोटियाँ। तो देखिए फ्रेंड्स अभी रात के दस बज रहे हैं। हस्बैंड आके ब्रेक ये डिनर कर लिए हैं, बड़ा वाला लड़का और हस्बैंड। तो कृष्णा को मैं अभी बैठ के खिला रही हूँ। तो आज का Vlog को इधर एंड करती हूँ। Vlog अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक, comment और शेयर करना है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। Thanks for watching, bye bye friends.